खबर पीलीभीत से। यहाँ के जिला अस्पताल में जेब काटते जेब कतरे को मरीजों ने रंगे हाथों पकड़ लिया और अस्पताल के स्टाफ के हवाले कर दिया। फिर क्या था, स्टाफ ने जैसे ही चोर को देखा उसको पहचान लिया। ये चोर कई बार मरीजों की जेब साफ करते हुए पकड़ा जा चुका है। हर बार चेतावनी देकर छोड़ दिया जाता था, लेकिन आज ये चोर मरीजों की पर्ची बनवाने वाली लाइन में लगकर कई लोगों को जेब काटते पकड़ा गया। चोर की जेब में मौके पर मरीजों के कई पर्स भी मिले। स्टाफ के लोगों ने चोर की पिटाई करते हुए चोर को कोतवाली पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने रिपोर्ट दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। चोर का नाम शहरोज है और कोतवाली क्षेत्र के फीलखाने मोहल्ले का रहने वाला है। फिलहाल इस मामले में पब्लिक व स्टाफ ने कानून को ताक में रखकर पहले खुद सजा दे दी, जो कि किसी भी लिहाज से ठीक नहीं।
अरे मेरा भैया यार, मेरा भैया यार, मेरे, अरे मेरा भैया इधर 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 कर चेहरा कर इधर। अरे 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 मेरा भैया यार, मेरा भैया यार, मेरे, अरे मेरा भैया।
क्या हुआ यहाँ पे जिला अस्पताल में?
यहाँ पे भैया ये हुआ है कि ये जो पकड़ा है हम लोगों ने, ये ग्रह काट है और ये 3 नंबर में मरीजों की जेब काट रहा था और जेब काट कर ये बाहर भागा तो मेरा एक साथी था, उसने इसको पकड़ लिया। उसके बावजूद ये कह रहा है कि मैंने चोरी नहीं की है और पब्लिक का बहुत सारा नुकसान इसने कर दिया। काफ़ी पैसा इसके पास से मिला है, अभी इसको पकड़ के रखा है और पुलिस आ रही है, देखते हैं आगे क्या होता है।
पहले भी चोरी में पकड़ा जा चुका है।
हाँ, एक बार और भी इसको पकड़ा था हम लोगों ने, तो सीएमओ साहब ने कह के छुड़वा दिया था, बोला था कि ठीक है इसको पुलिस के हवाले कर दो, तभी भी पुलिस इसको ले गई थी। ये अब दोबारा से अब चोरी करने आया है।
तो जिला अस्पताल में सुरक्षा व्यवस्था को लेकर कोई इंतजाम नहीं होते क्या?
जिला अस्पताल में सुरक्षा को लेकर इंतजाम है हम लोगों के, लेकिन फिर भी कितना कर सकते हैं हम लोग, जितना कर पाते उतना करते हैं।
जिला अस्पताल में स्टाफ के लोगों ने एक चोर को पकड़ा है, मारा भी है, पुलिस के हवाले किया। क्या है पूरा मामला, क्या पुलिस कर रही है?
हाँ, एक व्यक्ति डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में संदिग्ध अवस्था में इन्होंने देखा है, जिला अस्पताल के कर्मचारियों ने, जो जेब में हाथ डाल रहा था, उसके साथ थोड़ा हाथापाई किया लोगों ने, पुलिस के हवाले कर दिया। अभियोग पंजीकृत कर कार्रवाई की जा रही है। जेल।